Hello guys, welcome back to my new video तो आज की इस वीडियो में आप सभी कसाथ शेयर करने वाली हूँ ब्राइडर मेकप लूग जो की बहुत एजी होने वाला है साथी साथ मैं आपको इस वीडियो में ये बताने वाली हूँ कि डस के स्किन टोन पर कैसे मेकप किया जाता है तो दो से पहले फेसे मौशायदर अपलाई करना है यहाँ पर मैं लेट में का पीजून मौशायदर अपलाई कर रही हूँ आपको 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 क्लाइन के स्किन टाइप के अकॉर्डिंग ही मौशायदर अपलाई करना है जो भी प्रोड़क्ट आपे उस्ट कर रहे हुः हो धहन रखो किए किándail के सिस्किन टौन और स्किन टाइक के अकॉर्डिदिन की ब्रश की हज़्स में कला रार का प्राइमर इनके पूरे स्किन पर अप्लाइ कर बहु जाए और मेकप करूं ऑप नहीं करके इसलीड हो जए अगर हम ळाइना प्राइमर को नहां हमेंग करना है अगर मोशले इस स्रप करेंगे तो अच्छे से अप्लाइन हो पार जैसी स्किन अगर इनका फेस जो मीडियम और फेर टॉन पर होता तो मैं 303 अप्लाइ करती बट इनका स्किन थोड़ा डस्की टाइप कर लगा मुझे यहां पिंगमेंट लगी वहांब आप्लाइ करना है अगर पूरे से पिंगमेंट लगी तो पूरे फेस में अप्लाइ कर दीजिएगा अब मैंने नेक पे भी अप्लाइ कर रहा है नेक भी थुड़ा डिसकलर रेशन था उखाई जैसे कि में आप सभी को बताइए यह अले अप्लाइ का सकते इसी में एक ब्रश दिया जाता उसकी हल्पसे भी आप्लाइ कर सकते हुए बट यहां पर मैंने इनके स्किन पर अच् शेट का मिक्सिन मैच करें के मैं इनके स्किन टून के अकॉर्डिंग एक शेड बनाऊंगी शेड को यूज करने से पहले पैस्टाइ जरूर कर लीजेगा अगर आप डिरेक्ली अप्लाइ करोगे तो बहुत साथ चांसेस हो सकते हैं कि इसकिन के इसे ब्लेंड करें अब आप ड्राइब करना ये प्लेंड कर रहा हैं इसलिए ब्रश की हेंसे ब्लेंड कर सकते हैं अब यूज करना काफी इजी होता है इसलिए आप आप बूची बेंडर रियूज कर रही हूं और अच्छे से इनके फाउंडेशन को ब्रेंड करूंगी गाइस मुछ से लोगा कमेंट आ रहा था कि आप करने कहां पारे गाइस मेरा सलून में हैं अगर आप इंट्रेस्टेड वो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो आपको पूरा इडर से बता दूंगी अब गाइस हैना मेकप में महुत सारी प्रॉब्लम होती है मुझे बहुत से लोग पूछते हैं कि उनका मेकप एना मेकप करने बाद ग्रे हो जाता है उसके चांदे से हैं कि आप आपने स्किन टोन के अकॉर्डिंग हैना अच्छा मेकप होगा अब जहां-जा मैंने औरेंज कलर कर्रेक्टर अप्लाइक आप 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 उप्लाइक करने लोगी एगा जलया जाता है जिससे ना ऐध्याद करियेगा दैबिंग मोशन से ब्र formas यदि अचील वर चैजल ब्लेंद करिएका अंडर आइस पे सबसे लास् पर सेट हो जाता है मुझे यह भी कमेंट आया था कि उनका मेकप रेना करने के बाद फट जाता है अब वो रीजन हो सकता है आपके जो फेशल हेर होते हैं उसके वज़े से भी जो हमारा बेस होता हो फ्लॉलेस नहीं बनता है और आप अपनी स्किन को अच्छे से स्करब कर ली जो कि Maybelline का है अब गाई Summers में लूस पाडर यूज़ किया जाता है उसकी हेल्प पर क्या होता है जो फेस होता है वो अच्छे सेट हो जाता है यहाँ पर मेबलिन का लूस पाडर यूज़ किया है जिसमें पौडर बश की हेल्से इनके पूरे फेस पर अप्लाए कर रही आप चाहे तो प्रीम कांटूर भी कर सकते हैं अब हैं पर मैं इनके जो लाइन पर कांटूर करें क्योंकि इनको डबल चिंगी प्रावलम थी तो इनका फेस काफी अच्छा चबी था यहाँ मैं के फेस पर अच्छा से कांटूरिंग कर लीज़ेगा ताकि जो फेसे वो प्रश रिया है ब्लश के लिए हैं पर मैं दो शेट का मिक्सिंग मैच करके बश्का शेट बना रहे हुँ जिसे में प्लश एरिया पर यह जैसे कि चिरिंग पे नूज पर चीश पे ब्लश को अप्लाई करें क्योंकि ब्राइज अगर आप ब्रस लागाने में कंजूरी करो आई मेकप और अच्छा दिखता है सबसे इंपोर्टेंट होता है अपने फेस में आइब्लो अगर आप अच्छे की फिल करोगे तो फेस अल्रेडी अच्छा लगने लगता है अब यहां पर मैं सेम कंसिल्टी का कंसिलर यूज किया था और इनके एज़ा आइवेस क्रेंट कुऱ् कर दूँगीं और भ्रस की हैस लिकार लेंट कर दी जाएंगी अब यहां पर गाईज मेहना बहुत स surprise में करने वाली कई क्लाइब कैसे काफिस होती तो इसलिए यहां पर मैं सिंपल साइब में करने वाली हूं अब यहां पर मैं ट्रांजिशन लाइट डो कर रहे हूं तो इस वीटी की पार देदे युट करें लिए और्फिशन लाइब अच्छा होगा तो ऐसे से ब्लेंड करिएगा तो हमारा आई मेकप भी अच्छा होता है अगर आप अच्छे से ब्लेंडिंग नी करोगे तो आई मेकप बिएड़ जाएगा तो ब्लेंडिंग अच्छे से रखिएगा तो आई मेकप आपका अच्छा दिखिएगा अभी है पर मैं निगा के नाइन कलर और आपको नेक्स वीडियो में या आने वाली वीडियो में जरूरू बताऊंगी कि कैसे है ना बिगनर एक आई मेकप कर सकता है अब मुझे कर्मेंड यह भी आया था कि बहुत फास्ट फास्ट बताती हूँ इसमें कोशिश करूंगे मैं अब स्लो बोलने की तो मेरी नेक्स वीडियो में आपको देखने को मिलेगा कि में स्लो बोलूंगी इससे आपको इजली समझ में आ जाएगा तो आप देख सकते हैं जो पेने ऐमेकआप किया न यह मैंने न शिम्री आई मेकआप न एक इसे मेंने कोशिमर अप्लाइ न रखा ए यह मैणे मैट आइशेडो रखा है अगर आप चाहते ही कि आशिमरी हो थोड़ा गवीडियो तो आप इनर पर जो में में एट आइसकोट अप्लाइखन है उसके आप मेरी आगे की वीडियो में किस तरह का लुक देखना चाहते हो अपनी नेक्स वीडियो में आपको दरूर बताऊंगी अब सेंटर की आइलेट के लिए यहाँ पर मैंने रेट का आइशेड़ का आइशेड़ किया है आप गाइस आप मुझे मैं से बहुत से कोशन पूछत आप जरूर फॉलो करिएगा आपका मेकप भी अच्छा होगा गाइस आप मेरी वीडियो में क्या क्या सीखना चाहते हो समर्स रेलेटेड याप मेरी कौन-कौन से मेकप लोग देखना चाहते हो यह मुझे आप करके बता सकते हो आप मुझे परसनानी मेसिज भी कर सकते हो क का लगी आप या लोग क्रेड लुझे करो मैंक्स वीडियो में definetly वाला लुक देख्रीट करूंगी अब यहा SUS खेंघर मॉर्च चाहते है व क्या क्या इंच्छे ने उख ब Neil और उसे आउटर में ले जाके समझ कर दिया आज कर आए में काफी ट्रेंड में और यहां पर मैंने मस्कारा प्लाए करा है जिसे अच्छा माइच पेंगे अपर और लेश से प्लाइब करूँगी इस तिक के लिए यहां पर मैंने लिप पैंसिल उस खानी जो कि शीड़े पिश्राया से जाते हैं जो सिभिक हो यहां पर मैं टिसकाराई लिश तिशी प्लाइए जाती दिशुत हैं जो सकते हैं ये इनका overall look था अगर आपको ये look अच्छा लगा हो तो comment करके जरूर बताईएगा और इस look को जरूर recreate करिएगा और like कर देजेगा मेरे इस video को ज़्यादा ज़्यादा share करिएगा अपने family और friend के साथ comment करके जरूर बताईएगे क्या आपको make up में जरूर बताऊंगे ये comment करके जरूर बताने के कोशिश करूंगे मिलते हैं गाईज मैंने next video में तब तक के रिए बाई गाईज टेक केर